Welcome student, एक नई क्लास के साथ स्वागत है आपका। आज की वीडियो में बात करेंगे हम SSC MTS English की टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, लगातार पूछे गए हुए क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ। देखिए दिया है the road was blocked since it was in repair. देखिए इसमें क्या, पहले इसकी हिंदी निकालते हैं। सड़क ब्लॉक है चूंकि वह रिपेयर हो रही है। क्या हो रही है? वह रिपेयर हो रही है, यानी कि हमारी भावनाएं बोल रही हैं रोड ब्लॉक है। ठीक है, रोड क्या है? ब्लॉक है। तो इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, it was in repair. In repair की जगह जो फ्रेंड्स आ जाएगा यहाँ पर, वो आ जाएगा repairing. In repairing, in repairing आ जाएगा, यानी इन रिपेयरिंग। ठीक है, जो अब सेंटेंस है जो कॉन्टिन्यूस में चेंज हो जाएगा। ठीक है, इन रिपेयरिंग आ जाएगा। ठीक है, देखिए नेक्स्ट दिया है select the most synonym of the word. Foyer का जो है हमें सिनोनेम देखना है। तो पहले मैं बता दूं आपको, जो फॉयर होता है उसका अर्थ होता है उपकक्ष। क्या होता है? उपकक्ष होता है फ्रेंड्स। उपकक्ष का सिनोनेम मैं आपको बता दूं हो जाएगा डी, लोबी, यानी कि इसका मतलब होता है प्रकोष्ठ, प्रतीक्षा गृह, प्रतीक्षा, प्रतीक्षा गृह या प्रकोष्ठ। ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है इन क्वेश्चनों के लिए, हिंदी में ट्रांसलेट करना आना चाहिए। ठीक है, देखिए नेक्स्ट दिया है a short speech at the end of a play. ठीक है, कह रहा है जो बात के बीच में बोली जाती है, जैसा कि एक राजा था, वह बहुत ज़्यादा चोरी करता था, बच्चों को पालता था, तो रानी उनसे कहती है कि आप चोरी ना करें, लालच एक बुरी बला है। ठीक है, लालच क्या है? एक बुरी बला है। तो दोस्तों ये जो स्पीच में शॉर्ट बोले जाते हैं, स्पीच बोले जाते हैं, उसके हिसाब से अंत में बोले जाते हैं। किसी खेल के अंत में जो है हमको लालच नहीं करना चाहिए। तो इसका जो अर्थ हो जाएगा ओपीलॉग हो जाएगा, ओपीलॉग हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी, सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ओपीलॉग का जो मतलब होता है उपसंहार होता है। ठीक है, उपसंहार। तो ऑप्शन जो है सी यहाँ पर बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन लगातार बार बार पूछे गए हैं एग्जाम में, इसलिए आपको हम करवा रहे हैं। ठीक है, यह select the correctly spelled word. ठीक है, एम्बेरसमेंट की सही मीनिंग क्या है? तो पहले मैं आपको बता दूं, एम्बेरसमेंट का जो अर्थ होता है वो होता है घबराहट। ठीक है, घबराहट।
उलझन और परेशान होना, उलझन है और परेशानी होना। तो इसमें जो स्पेलिंग हो जाएगी सी वाली बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी, एम्बरेसमेंट, ठीक है। इस तरीके से आपको देखना है, सी वाला ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों लगातार आए हुए क्वेश्चन हैं। देखिए नेक्स्ट है select the most opportunate word to fill in the blank the of the museum showed us some ancient coins. तो देखिए इसका जो हो जाएगा, जो होता है कॉइन्स होता है, इसका जो अर्थ होता है बेटा, इसका डी ऑप्शन हो जाएगा सही मैं बता दूं आपको। क्रेडिटर माने यही होता है संग्रह, संग्रहाध्यक्ष होता है। क्या होता है? संग्रहाध्यक्ष होता है। इसमें जो है प्राचीन काल के, गुप्त काल के, मौर्य काल के सब सिक्के हैं, सोना चांदी जो भी पुरानी चीज़ें होती हैं वो इसके अंतर्गत दिखाई जाती हैं। तो यहाँ आ जाएगा हमारा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। या select the correctly spelled word. तो देखिए क्या हो जाएगा, हाइड्रोकी का, हाइड्रोकी का मतलब होता है अनुक्रम। क्या होता है? अनुक्रम। सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा, अनुक्रम। अनुक्रम होता है इसका सही मतलब। स्पेलिंग लिखेंगे H I E R A R C H Y, ठीक है, ये मीन्स आएगी। और ऑप्शन जो है सी बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट दिख रहा है हम लोगों को। तो आप नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए ऐसी क्लास लेने के लिए। मेरा स्वास्थ्य थोड़ा ख़राब है इसलिए आपको थोड़ा वॉइस में दिक्कत आ रही है मुझे आपको सुनने में, तो आज आज के लिए आप एडजस्ट कीजिए। अब देखिए यहाँ पे fill in the blanks with the most opportunate word, taught you such lesson as this. कौन पढ़ाते हैं ऐसा पाठ, ठीक है, taught you such lesson and this, कौन पढ़ाते हैं ऐसे पाठ। तो देखिए वर्ड तो आता नहीं है, क्या पढ़ाते हैं तुम्हें, विच भी नहीं आने का, होम भी नहीं आने का, बचा वो आएगा। देखिए अगर ये लगा देंगे who taught you such lesson as this, तुम्हें कौन पढ़ाते हैं ऐसे पाठ, तुम्हें कौन पढ़ाते हैं ऐसे पाठ, यानी कि डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और ये सभी क्वेश्चन आपको बार बार रिपीटेड क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ। ये क्वेश्चन सब SSC MTS में आए हुए क्वेश्चन हैं, तो आपको सिर्फ और सिर्फ वह क्वेश्चन यहाँ पर कराए जा रहे हैं जो कि एग्जाम में आए हुए हैं, ठीक है। ये देखिए select the most opportunate word to fill in the blank, they showed her the greatest. क्या क्या है, बे क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें जो रेस्पेक्ट किया गया है, महान आदमी क्या किया जाता है दोस्तों, सम्मान किया जाता है। डी, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कुछ बच्चों के कमेंट्स आते हैं कि हमें ENGLISH बिल्कुल भी नहीं आ रही है, तो मैं बता दूं आपको, जिस तरीके से आपने हिंदी में छोटा आ बड़ा सीखे तो उसी तरीके से ENGLISH में ए बी सी डी भी सीखी होंगी। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बोका में से ज़्यादातर आपको बारह से चौदह प्रश्न नंबर ला सकते हैं आप वोकेनरी में से, ठीक है। तो आप मेरे साथ लगातार जुड़े रहिए, कुछ भी नहीं पढ़ा है तो मैं आपको ENGLISH और जीके की लगातार कंटिन्यू क्लास दूंगा, जिससे कि आपका कुछ भला हो।
देखिए नेक्स्ट है select the most opportunate mean of the giving idioms. देखिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज की वीडियो का। पहले तो बात करते हैं हम, इसमें क्या होता है कटिंग, कटिंग कॉमर्स क्या होता है। इसमें जैसे कि हम किसी बॉयज़ को भेजते हैं सामान लेने, सामान लेने के लिए भेजते हैं। दुकानदार ने बताया कि भैया एक हज़ार पचास रुपये की शर्ट है, ठीक है, या पैंट जो भी, ठीक है। तो बॉयज़ के कहते हैं अरे तू जल्दी दे यार, एक, एक हज़ार पचास में ही दे दे, हमें जल्दी बहुत है। लेकिन अगर बात करें गर्ल्स की तो वो क्या करती हैं, अगर उसने एक हज़ार मांगा तो कहेंगे अरे भैया हम तो छः सौ रुपये देंगे, नहीं देना तो आगे चलते हैं, ठीक है। समझने की कोशिश कीजिए, मैं आपको नहीं कह रहा हूँ, समझ जा रहा हूँ। एक समझाने का इससे आसान तरीका कोई है नहीं। बॉयज़ जाएगा तो वो एक हज़ार पचास में एक हज़ार पचास के लेकर, लेकिन गर्ल्स अगर जाएंगी तो एक हज़ार रुपये मांगेंगे तो छः सौ रुपये देंगी। मतलब क्या करती हैं वो, क्या करती हैं, सेविंग मनी करती हैं, मतलब दस जगह पूछती हैं और एक जगह खरीदती हैं। इसका मतलब हो जाएगा सी और sorry V, V saving money, ठीक है, सेविंग मनी। दस जगह पूछना, एक जगह खरीदना। तो इससे क्या होता है, अगर अब बॉयज़ गए हैं एक हज़ार पचास में, एक हज़ार पचास के लिए इन्होंने कोई रुपया नहीं बचाया, और अगर गर्ल्स जाती हैं एक हज़ार की चीज़ छः सौ में ले आती हैं तो चार सौ रुपये क्या होती है, सेविंग मनी होती है, ठीक है, सेविंग मनी होती है। तो देखिए यहाँ पर सेविंग मनी क्वेश्चन आंसर जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको सिलेक्शन होने की guarantee. Select the most opportunate synonym of the given word. देखिए फ्रूटफुल का दिया है, फ्रूटफुल का मतलब जानिए अब, इसका मतलब होता है उपजाऊ, उपजाऊ होता है और होता है फलदायक। क्या होता है बेटा, फलदायक होता है, उपजाऊ होता है और फलदायक होता है। इसका सिनोनिम जो हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों we, productive माने होता है उपजाऊ, ठीक है। सिनोनिम का मतलब होता है पर्यायवाची, ठीक है। पर्यायवाची पूछ रहा है तो उसके लमसम जो वर्ड होते हैं उनको लाते हैं, ठीक है। यानी कि फ्रूटफुल का मतलब उपजाऊ, फलदायक, और प्रोडक्टिव का ऐसे ये ब्रांड दिया है मैंने बंजर होता है, ये बेकार है, यूजलेस माने होता है प्रयोग हुआ, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इस तरीके से क्वेश्चन देखते हैं। Next the sorry select the most opportunate antonym of the given word. Antonym की बात कर रहा है, यानी कि विलोम शब्द की बात कर रहा है, ठीक है। सबसे पहले हमको ये समझना होता है विलोम शब्द में जो होता है बाबू उसका उल्टा होता है, ठीक है, उसका उल्टा कर देते हैं, ठीक है, उल्टा रूप विलोम शब्द कहलाता है। देखिए पहले दिया ने लेनिनेंट, तो इसका मैं बता दूं, इसका जो मतलब होता है वो होता है उदार, उदार सॉरी उदार, उदार, उदार और होता है कोमल हृदय वाला व्यक्ति। कौन सा? कोमल हृदय वाला व्यक्ति, ठीक है, ये होता है इसका मतलब। उदार बहुत ही दयालु आदमी और कोमल हृदय वाला व्यक्ति, हर किसी पे रहम खाने वाला व्यक्ति, ठीक है। तो इसका उल्टा हो जाएगा स्ट्रिक्ट। इसका मतलब होता है कठोर, सख्त, निर्दयी। कठोर, सख्त और निर्दयी, ठीक है। ये ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। एक नई क्लास के साथ आपसे कल मिलेंगे एक और बेहतरीन क्लास के साथ। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watch, thank you for student.